Namaskaar dosto, ghost stories by yadav ji पर मैं सूरज यादव एक बार फिर हाजिर हूं एक सच्ची और डरावनी कहानी के साथ। सभी पुराने सब्सक्राइबर्स को राम राम और नए व्यूअर्स को भी मेरी राम राम। तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं बिल्कुल ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और नई कहानी के इंतज़ार में होंगे। तो चलिए अब शुरू कर लेते हैं आज की एक और डरावनी कहानी जो हमें भेजी है वरुण भाई ने जयपुर राजस्थान से। वरुण भाई ने ये बताया कि ये कहानी, मतलब ये जो घटना है, ये अभी बीते हुए सिर्फ छः सात महीने हुए हैं, जो कि इनके चार जूनियर स्टूडेंट्स के साथ बीती थी। दरअसल ये सारे लोग वैसे हैं तो प्रॉपर राजस्थान से ही, लेकिन ये सब के सब अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से आके यहाँ जयपुर में एसएससी की तैयारी कर रहे हैं। मतलब गवर्नमेंट जॉब्स के लिए जो एग्ज़ाम होते हैं उसकी तैयारी कर रहे हैं सब लोग, और सारे के सारे लोग एक पीजी में रहते हैं, वरुण भैया को छोड़कर, क्योंकि वरुण भाई जो हैं ये जयपुर के लोकल हैं, मतलब जयपुर से ही बिलोंग करते हैं। और वरुण भाई जो हैं इन सब के सीनियर हैं, ये भी कभी इसी पीजी में रहा करते थे और अब तो इनकी गवर्नमेंट जॉब लग चुकी है, लेकिन होता है ना कई लोगों का जुड़ाव अपनी पुरानी जगहों से बना रहता है। और जिस दौरान ये तैयारी कर रहे थे, मतलब इनका जॉब लगने ही वाली थी, उस दौरान ये इन चार लड़कों से मिले। तो अब इनका जो रोल है इन चार लड़कों की लाइफ में वो एक गाइड का रह गया है। मतलब ये उन्हें अच्छे से गाइड कर देते हैं कि आपको ऐसे पढ़ना है और ऐसे नहीं पढ़ना है। तो जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती जाएगी मैं आपको इस कहानी के बाकी चार किरदारों से भी मिलवाता चला जाऊंगा। तो पहला लड़का है इसमें हरकीरत, जो कि एक क्रांतिकारी विचारों का लड़का और गुस्सा हमेशा उसके नाक पर रखा रहता है। मतलब अगर वो गुस्सा हो गया तो सामने आने वाला कोई भी हो, सब एक ही लाठी से हाँक देता है सबको। तो आज थर्सडे का दिन है, गर्मियों का टाइम। आज हरकीरत का मूड होता है कि आज चिकन पार्टी करेंगे शाम को और वरुण भैया को भी बुला लेंगे। तो वो एक किलो चिकन लेके और पहुंच जाता है अपने पीजी पर और जाकर सबको बोलता है कि हाँ भाई आज ना कोई मैस का खाना नहीं खाएगा, आज छत पे आराम से चिकन बनाएंगे। तभी उसमें से प्रदीप बोलता है कि यार तू जानता तो है कि हमारे घर वाले मंगलवार, वीरवार और शनिवार को चिकन नहीं खाने देते हैं। तो फिर हरकीरत दुलाल से पूछता है कि हाँ तू बता। तो दुलाल बोलता है कि भाई देख ऐसा है, अब जब दो लोग नहीं खा रहे हैं तो फिर हम खाते हुए अच्छे थोड़ी लगेंगे, एक काम कर इसको रख दे और कल खा लेंगे इसको।
और कल वरुण भैया की छुट्टी भी है तो वो आएंगे हमसे मिलने के लिए, तो सही रहेगा ना जब साथ में सब लोग मिलकर पार्टी कर लेंगे। तो हरकीरत बोलता है यार वो सब तो ठीक है, लेकिन तुम जानते हो ना आज के दिन मैस का खाना कितना वाहियात बनता है। अब इस बात से तो सारे लोग भली भांति परिचित थे। तो बोला हाँ क्या मूड में है तेरे, ये बता दे बस। बोला मैं कह रहा हूँ चलो एक काम करते हैं, बाहर से ऑर्डर करते हैं या फिर बाहर खाना खाने चलते हैं। अब ये सब लोग अपनी पढ़ाई में भाई सीरियस लड़के हैं सारे के सारे। तो उनमें से एक लड़का और है रोहित, वो बोलता है यार देख मेरे को ना अभी अपना एक टेस्ट लगाना है, तो तू एक काम करके ऑनलाइन ही ऑर्डर कर दे और जो भी होगा वो काउंट ही कर लेंगे, कोई इशू नहीं है। तो बोला चलो ठीक है। तो आप अब तक इस कहानी के बाकी चारों किरदारों से भी मिल चुके हैं, हरकीरत, दुलाल, रोहित और प्रदीप। हरकीरत के बारे में मैंने आपको बता ही दिया कि ये एकदम क्रांतिकारी विचारों का लड़का, गुस्सा एकदम नाक पे रखा हुआ। दुलाल एकदम बढ़िया, अक्सर शांत रहने वाला लड़का, लेकिन हट्टा कट्टा पहलवान टाइप। और रोहित जो है इनके पूरे बैच का टॉपर है, मतलब जहां ये लोग पढ़ने जाते हैं, कोचिंग लेते हैं, वहां सबसे ब्राइट स्टूडेंट यही है। मतलब आप प्रदीप और रोहित को बेस्ट फ्रेंड्स कह लीजिए और हरकीरत और दुलाल को आप बेस्ट फ्रेंड्स कह सकते हो। तो पैसे इकट्ठे करने के बाद हरकीरत सबके हिसाब से जो अलग अलग लोगों ने बोला कि मेरे लिए ये मंगा दियो, मेरे लिए ये मंगा देना, तो ऐसे ऑर्डर कर देता है। अब हो जाता है एक घंटा, ऐप में भी दिखा रहा है कि बस राइडर वहाँ से चलने ही वाला है, Delivery Boy चलने ही वाला है। इस तरीके से धीरे धीरे करके एक घंटा हो जाता है उन्हें। आज मेस में खाने का टाइम भी जा चुका है, वैसे भी इनको खाना तो था ही नहीं वहाँ पर, लेकिन अब भूख तो लगेगी ना, सेम टाइम पर रोज़ भूख लग जाती है। अब काफ़ी देर हो गई है इन्हें और सारे के सारे लोग हरकीरत के ऊपर गुस्सा उतार रहे हैं कि तेरे चक्कर में आज लग रहा है हम भूखे रह जाएंगे, तेरा आज नहीं आने वाला खाना वाना कुछ भी। तभी आता है Delivery Boy का कॉल कि सर मैं आपकी लोकेशन नहीं मिल रही है मुझे, और आप क्या गोल चक्कर तक आ जाओगे जो आपके घर के पास पड़ता है। अब पहले तो हरकीरत से जितनी होती है ना ये उतनी सुनाता है उसे कि मुझे पता है कि तुम लोग जानबूझकर डिले करते हो ताकि ये सारा खाना तुम अपने घर ले जाओ। अब डायरेक्ट इस तरह की बात कहनी सही नहीं है, क्योंकि 99% डिलीवरी वाले तो ऐसा नहीं ही करते हैं। अब 1% करते हो तो भाई सबको एक तराजू में तोलना सही बात नहीं है। तो काफ़ी बहस हो जाती है इनकी फ़ोन पर ही। तो वो कहता है सर मुझे नहीं मिल रहा है, अगर आपको आना है तो आओ, नहीं तो आप ऑर्डर कैंसिल कर सकते हो, आपकी मर्जी है। अब सब लोग उस पर गुस्सा हो रहे हैं हरकीरत पर, जा ले आ। तो दुलाल और हरकीरत पिन पिनाते हुए चले जाते हैं, बोला इसे वहाँ जाके बताएंगे। हाँ, गोल चक्कर पर जाकर वहाँ मिल जाता है इन्हें Delivery Boy. बोला हाँ भाई तेरे से आया नहीं जा रहा, तुझे पता नहीं है यहाँ पे इतने सारे पीजी हैं और हम अपने पीजी का नाम भी बता रहे हैं तेरे को। तो वो भी सामने वाला ऐंठल्ला सा ही था।
कि भाई साहब नहीं मिल रहा, नहीं मिल रहा, ठीक है जा रहा ऐंठ मत दिखाओ आप। ऐसा करते करते उनके बीच में बहुत ज़्यादा बहस हो जाती है, मतलब वो लड़ाई का रूप ले लेती है। तो डिलीवरी वाला बोल रहा है कि एक काम कर, पहले पैसे दे, तो तू तड़ाक तक बात आ गई है, पहले पैसे दे और अपना खाना पकड़। वो जानता है स्टूडेंट्स तो हैं ही ये। तो वहीं क्या है, हरकिरत एक जड़ देता है उसमें, एक रैप्टा मारता घुमा के कि तमीज में बात कर ले, एक तो लेट आया और ऊपर से तेरी वजह से भूखे हैं बहुत देर से और दिमाग मत चाट यहाँ। अब भाई थप्पड़ खाने के बाद कौन ही चुप रहने वाला है, तो वो भी क्या है, हाथापाई शुरू हो जाती है इन दोनों के बीच में। और इसी दौरान क्या होता है, वो खाना जो लेकर आया था ये, वो गिर जाता है। अब वो बोल रहा है इसके पैसे दे, तो बोल रहा है कि जब तूने खाना गिरा दिया तो पैसे किस बात के दूं, और तूने हाथ कैसे लगाया, और ये वो, उनके बीच में बहुत बहस हो रही है। तो मार पिटाई की नौबत जब बहुत ज़्यादा हो जाती है, बहुत ज़्यादा मार पिटाई हो जाती है इन दोनों में, तब जाकर एट लास्ट फिर दुलाल हमारा एकदम पहलवान टाइप लड़का ये देता है उसमें दो तीन घूंसे खींच के कि ऐसा चला जा, नहीं जान से जाएगा तो यहीं मार देंगे ससुरे, चला जा। अब वो दुलाल के चार हाथ पड़ते के साथ उसे समझ में आ जाता कि भाई इनसे नहीं लड़ सकता, तो वो गाली वाली देता हुआ और भाग जाता है। अब ये लोग अपना सा मुंह लेकर वापस आ जाते हैं अपने पीजी में, और प्रदीप और रोहित एकदम फुल तैयारी में, पानी वानी सब निकाल के रख लिया उन्होंने, प्लेट्स वगैरह, कि हाँ भाई लिया है खाना। तो हरकिरत बताता कि यार ऐसा ऐसा हो गया। तो रोहित बोलता भाई आज लग रहा तू भूखा ही मारेगा, ठीक है यार, तुम तुझे भेजना ही नहीं चाहिए था, तू जहां जाता है ना वहां लड़के ही आता है। तो हरकिरत एक गुस्से से मैं इसको ही बोलता है एक काम करना फिर तू ऑर्डर कर ले, जाने नेता हो रहा है तो। अब भाई साथ रहने वाले, साथ पढ़ने वाले स्टूडेंट्स थोड़ा सा ऐसे कैजुअल बातें कर लेते हैं जनरली, ला मुझे दे मैं करता हूँ ऑर्डर, और वो फिर से ऑर्डर कर देता है। और सारे के सारे बाहर जो टेबल लगी हुई है उस टेबल पर बैठकर इंतज़ार कर रहे हैं। और अभी ऐप में दिखा रहा है कि राइडर वहाँ से चला भी नहीं है, और एकदम से इनका गेट कोई खटखटाता है। अब उठने का आलस, प्रदीप बोलता है कौन है, तो सामने से आवाज़ आती है सर आपका ऑर्डर था। अब रोहित ने ऑर्डर करा है, उसके हाथ में फ़ोन लग रहा है, वो रेगुलरली देख रहे हैं कि कितनी देर में आएगा राइडर। अब उसे अजीब लगता है पहले तो, लेकिन हो सकता है कि ऐप का कुछ ग्लिच होगा और नेटवर्क इशू की वजह से वो दिखाई नहीं दे रहा होगा। लेकिन यार फिर भी खाना बना भी, पैक भी हुआ और आ भी इतनी जल्दी गया, हमने इतना पास से तो मंगाया भी नहीं है, लेकिन चलो फिर भी अच्छा है कि जल्दी आ गया। अब हरकीरत चला जाता है फिर से गेट खोलने के लिए, क्योंकि भाई जिम्मेदारी आज उसी की है ना कि सबको खाना खिलाना है, पैसे ले लिए तो खाना खिला। तो वो गेट खोलता है जाकर, और दाएं देखे बाएं देखे, अंदर फिर मुंह करके बोलता है यार कोई नहीं है। और आवाज़ सब लोगों ने सुनी है कि सर आपका ऑर्डर था। तभी हरकीरत थोड़ी सी गर्दन लंबी करके देखता है राइट साइड में, तो लगभग 30-40 मीटर दूर आगे एक Delivery Boy दिखाई तो दे रहा है, लेकिन बाइक पर नहीं है, वो पैदल है, अपना बैग टांगा हुआ है उसने डिलीवरी वाला। तभी यहां से हरकीरत आवाज़ लगाता है, अरे हाँ हाँ भाई कहाँ? अरे यहां था, अभी तो यहीं खड़ा था यार, अब वहां चला गया इतनी जल्दी, इधर इधर। अब वो उसे इशारे कर रहा है, बोल भी रहा है, शायद वहां तक आवाज़ सुनाई नहीं दे रही होगी। तो हरकीरत क्या है, थोड़ा सा आगे जाता है और फिर उसको आवाज़ लगा रहा है कॉन्स्टेंटली, और सामने वाला कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। और तभी एक अचानक से वो एक अजीब सी आवाज़ में, बहुत भारी सी आवाज़ में बोलता है कि तेरा ऑर्डर है ना, तो यहाँ आ जा और यहाँ कर ले ले। अब एक तो हरकीरत का दिमाग पूरी जो घटनाएं हुई पीछे उसकी वजह से दिमाग खराब था, ऊपर से भूख, ऊपर से साथ वालों के ताने, तो ये मनी मन बोलता लग रहा आज तू भी पिट के ही जाएगा। वहां जाता उसके पास और एकदम शांत Delivery Boy, ना कोई गुस्सा कर रहा है ना कुछ, और सिर्फ इसकी तरफ देखे ही जा रहा है। बोला हाँ तेरा ऑर्डर था। कर हाँ ऑर्डर तो मेरा ही था, लेकिन ये तू तू करके क्या बात कर रहा है, तेरे में तमीज़ नहीं है बात करने की। तो उससे पहले एक तो पिट के ही गया लग रहा, तू भी पिट के ही जाएगा। तो वो सिर्फ हंस रहा है इसकी तरफ देखकर, बहुत छोटी सी स्माइल दे रहा है। कर अच्छा। तो हरकीरत बोलता भाई देख मैं पैसे नहीं लाया हूं यहां पर, कैश ऑन डिलीवरी का ऑर्डर है, एक काम कर तू वहां आ जा, मेरे पीछे पीछे आ जा, तेरे को मैं घर पे देता हूं पैसे। तो डिलीवरी वाला बोलता है कि आ जाऊं तेरे पीछे पीछे? तो बोला हाँ आ जा, क्या नौता लेगा, चल। अब हरकीरत आगे आगे और डिलीवरी वाला पीछे पीछे इसके चल रहा है। ये घुसता है अपने गेट के अंदर और अंदर से वॉलेट से पैसे निकाल के लाता है, और फिर जब बाहर निकलता है गेट से तो देखता कि अरे कहाँ गया। अब दुलाल इस टाइम पे टॉयलेट में था शायद, इसलिए वो बाहर नहीं आया, वरना वो हंड्रेड परसेंट उसके साथ जाता ही। दुलाल फिर बाहर आता है, देखता हाँ क्या हो गया, आ गया वो। करे यार अभी तो मैं उसे वहां से यहां लेके आया हूं, पता नहीं कहाँ चला गया फिर से। तो फिर सारे के सारे उस पर फिर गुस्सा होने लग जाते हैं कि लग रहा तूने उसे भी डांट डपट के भगा दिया, आज ना मिले हमें खाना, हमें दिख रहा है आज तेरी। तभी दोबारा फोन बजता है और अब आता है असली वाले Delivery Boy का फोन कि सर आपका ऑर्डर है और मैं आपके घर के सामने खड़ा हूं। तो रोहित बोलता अब की बार हरकीरत तू नहीं जाएगा, हम जाएंगे अब की बार।
वो गेट खोलते हैं, फिर तो भाई गेट बंद कर लिया है, वो फिर दोबारा से गेट खोलते हैं और जाके देखते हैं कि सामने डिलीवरी वाला खड़ा है। तभी हरकिरत इधर आ, यही था। कर अरे भाई ये नहीं था, वो कोई दूसरा था, और ये तो बाइक पे है, वो पैदल था। तो सबके समझ में आता हो सकता किसी और का ऑर्डर हो और वो गलती से ले आया है। ये उसको पैसे देते हैं और अपना जल्दी जल्दी, भूख तो बहुत तेज लगी रही है, और ये लोग अंदर घुसकर दो मिनट भी नहीं लगाते और टूट पड़ते खाने पर। अब चारों लोग बैठ के खाना खा रहे हैं, लेकिन दुलाल देखता है कि हरकीरत जो है सामने एक शीशा लगा हुआ है दूसरी साइड, उस शीशे की तरफ देख के ऐसे देखे जा रहा है कि जैसे वो आज अपने आप को पहली बार देख रहा हो और खाने पर उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है, जबकि भूख उसे ही सबसे ज़्यादा लगी थी। हाँ भाई खाना खा ले या शीशे में निहारता रहेगा अपने आप को। अब हरकीरत एकदम ब्लैंक, कोई जवाब नहीं दे रहा है। अरे भाई खा ले, अब क्या अपने हाथ से खिलाऊं तुझे? तभी रोहित और प्रदीप को लगता है यार लग रहा है हमारी बात का बुरा मान गया, आज हमने ज़्यादा ही टाइट कर दिया इसको। तो अच्छा भाई सॉरी, एक काम कर खा ले यार, कोई बात नहीं, हो जाता है यार। अब हरकीरत कुछ रिएक्शन नहीं दे रहा है, खड़ा होता है, बोला मुझे अकेला छोड़ दो। जाता है और अपने कमरे में चुपचाप से आके लेट जाता है। अब दुलाल तो जानता ही है इसकी आदत कि एक बार इसे गुस्सा आ गया फिर नहीं मानने वाला भाई ये। तो बोलता है एक काम करो, तुम सब खाना खा लो और इसका खाना अलग से साइड में निकाल के रख देते हैं और मैं इसको कमरे में जाके खिला दूंगा। क्योंकि दुलाल और हरकिरत जो हैं ये रूममेट्स हैं, मतलब एक ही रूम में इन दोनों के बेड्स लगे हुए हैं। अब अपना खाना खाने के बाद दुलाल प्लेट लेकर पहुंच जाता है कमरे में कि ले भाई खा ले यार, हो जाता है यार, तू इतना सीरियस ले रहा है। और वो ज़्यादा बोल भी नहीं रहा है क्योंकि पता है उसे अगर ज़्यादा बोला तो ये मुझ पे चढ़ पड़ेगा। लेकिन वो देख रहा है कि हरकिरत बिल्कुल एकदम शांत, चुप, आंख खोल के बेड पे पड़ा है और छत की तरफ देखे जा रहा है। अरे भाई तेरे से बात कर रहा हूँ, क्योंकि इतने टाइम से लोग साथ रह रहे हैं, उसे बड़ा अजीब सा लगता है यार, ये ऐसे रिएक्ट तो नहीं करता, गुस्सा हो जाता, लड़ लेगा, मारने पे चढ़ जाएगा, लेकिन ऐसे चुप नहीं हो सकता कभी। तभी हरकिरत बोलता है कि मुझे अकेला छोड़ दो। तो जैसा कि भाई दुलाल इसकी आदत से वाकिफ था ही, ये जानता था कि गुस्से में अभी कुछ भी कर लो ये मानेगा नहीं, लेकिन थोड़ी बहुत देर बाद उठकर खा लेगा। तो बोलता भाई ज़रा खाना यहाँ रखा है साइड में और खा लियो, मैं सो रहा हूँ। और फिर दुलाल भी सो जाता है। अब पूरी रात आज बीच बीच में जैसे कभी आंख खुल जाती है तो दुलाल ने कई बार नोटिस किया कि हरकिरत पूरी रात जगा हुआ है और आंखें खोल के सिर्फ छत की तरफ देखे जा रहा है, जैसे वो पलक ही नहीं झपका रहा बहुत बहुत देर तक। अब उसे अब तक भी ऐसे लग रहा था कि यार एक गुस्सा है, लेकिन कहीं ना कहीं उसके दिमाग में था यार कुछ तो गड़बड़ है, ऐसा क्या है कि इतना गुस्सा तो नहीं होता ये।
लेकिन उसे क्या पता था कि अपने साथ एक आफत लेके आ चुका है। दरअसल जो डिलीवरी वाला पहले आया था, हरकीरत ने जिसको देखा था, जिससे बात करी और जिसको बोला था मेरे पीछे पीछे आ जा, वो दरअसल कोई डिलीवरी वाला था ही नहीं। वो दरअसल एक डिलीवरी वाले की आत्मा थी। अब डिलीवरी वाले की आत्मा कहो या फिर आत्मा कहो, वो एक प्रेत आत्मा थी जो कि अब हरकीरत के साथ है या फिर कह सकते हो कि हरकीरत के ऊपर हावी है। अब सुबह होती है तो दुलाल बोलता है जल्दी उठ, कोचिंग का टाइम हो रहा है, आज लेट हो गया यार, कल रात को बहुत लेट तक जगे थे। वैसे जैसे पूरी रात पड़ा हुआ था हरकीरत वैसे ही पड़ा हुआ है, आंखें खोलकर, और फिर बोलता है कि मुझे अकेला छोड़ दो। तो दुलाल इसे पकड़कर उठा देता है और बोलता है तेरा दिमाग विमाग चल गया क्या, बहुत हो गया तेरा, ठीक है। और इसके कंधे पे हाथ मारता है, जो होता नहीं दोस्त कंधे पे हाथ मार के, चल रहा नहीं चल रहा बताऊं तुझे भी। तो हरकीरत एक छोटा सा झटका देता है दुलाल को, छः सवा छः फुट का लड़का, सही पहलवान टाइप, और एक छोटे से झटके में दीवार में जाके लगता है, मतलब अपने बेड पे जाके गिरता है और दीवार से टच हो जाता है। मैं बता रहा हूं हरकीरत, इतना गुस्सा सही नहीं है, ठीक है, और ले मत नहीं कर रहा तेरे से बात, नहीं है, ठीक है, आज के बाद तेरी मेरी बात खत्म, चल। और ये गुस्सा होकर अपनी बुक्स वगैरह उठाता और चल देता है। अब इसको तो समझ में नहीं आ रहा था कि ये ऐसा हरकीरत नहीं कर रहा है, और वैसे भी उसने जानबूझ के ऐसा कहा था कि इसे अपनी गलती का एहसास हो या फिर ये मान जाए और फिर बात बात करने लग जाए। अब दरअसल जिस पीजी में ये लोग रहते हैं वो एक फ्लैट टाइप बना हुआ है जिसमें दो कमरे हैं और हर कमरे में डले हुए हैं दो दो बेड, और बीच का काफ़ी एरिया, मतलब जिसने भी ये बिल्डिंग बनाई थी वो फ्लैट्स के हिसाब से बनाई थी, लेकिन पीजी के ओनर ने ये सारी की सारी रेंट पर लेकर इनको पीजी में कन्वर्ट कर दिया। तो ये लोग अपने फ्लोर का ताला लगाकर और चल देते हैं। शाम को आते आते इनको काफ़ी लेट हो जाता है, पहले कोचिंग, उसके बाद लाइब्रेरी और जो कुछ भी काम होंगे, आते आते बज जाते हैं इनको लगभग छः। सब लोग साथ बात करते हुए आ रहे हैं और दुलाल बोल रहा है यार तुम लोग ना ज़्यादा मज़े लेते हो, और देखना वो गुस्सा है वो आप भी घर में ही पड़ा होगा पक्का, अब मैं जानता हूँ उसका गुस्सा कैसा है। अब ये लोग गेट खोलते हैं और गेट खोलने के बाद जो इनकी आंखें देखती हैं उन पर इनको विश्वास नहीं आता कि ये हम हरकीरत कोई देख रहे हैं कोई और है। हरकीरत बैठा है सामने वाली डाइनिंग टेबल पर, जहां पर ये लोग मिलकर अक्सर खाना खाया करते थे। कैंची रखी है बगल में, और उसने शायद उसी कैंची से अपने सारे बाल काट लिए हैं। अब आप अपने हाथ से अपने बाल पकड़ पकड़ कर काटोगे तो कैसे कटेंगे? एकदम घूस की तरह उसने अपने बाल काट लिए हैं। कहीं से थोड़े कटे हुए, कहीं से ज़्यादा कटे हुए, कहीं से बिल्कुल गंजा सा हो रखा है। और फ्रिज का जितना भी सामान था, एक तो जो ये चिकन लेके आया था और दूध रख लेते हैं स्टूडेंट्स, पानी होता है और जो भी छोटे मोटे सामान होते हैं वो सारा का सारा फैलाया हुआ है फर्श पर और गर्दन नीचे करके और सिर्फ गर्दन हिलाया जा रहा है। हाँ हाँ हाँ। अब दरअसल ये पोजेस्ड था, इसके ऊपर रात से ही जो भी चीज़ थी वो हावी हो रखी थी, लेकिन किसी को समझ में नहीं आया था और अभी भी किसी को समझ में यूं नहीं आ रहा है क्योंकि बगल में ही रखी है बियर की बोतल। तो अब सबके दिमाग में यह आ रहा है कि शायद इसने ज़्यादा नशा कर लिया है और इसकी वजह से ऐसा कर रहा है, क्योंकि ज़्यादा पिया हुआ इंसान भी लगभग पोजेस्ड इंसान की तरह ही कुछ कुछ रिएक्ट करता है। दुलाल ही जाता सबसे पहले, अरे भाई कैसे करके मानेगा, तेरा इतना दिमाग क्या क्या है तेरे दिल में, क्या चाह रहा है तू ये बता, हम तेरे पैर पकड़ लें सब, ले भाई सॉरी, तेरे पैर पकड़ के सॉरी बोल रहे हैं। और वो कुछ नहीं कह रहा है, सिर्फ हाँ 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 और गर्दन हिला रहा है बस अपनी, नीचे मुंह करा हुआ है, गर्दन हिला रहा है। तभी वरुण भैया आ जाते हैं पीछे से, और भाई शेरो क्या हो रहा है? अब सारे शेर पीछे मुंह करके देखते हैं, अगर भैया देखना क्या कर रखा है इसने, आतंक मचाया हुआ है इस लड़के ने। अब हरकीरत को देखकर अब सब जानते हैं कि अब जितना भी चाहे नशे में है चाहे कुछ भी है, अब ये सेट हो जाएगा भैया के आते के साथ ही। बोला हाँ भाई हरकीरत क्या है? अब हरकीरत तो अपने चालू है वैसे ही, हाँ हाँ, बाल कटे हुए ऊट पटांग, साइड में बियर की बोतल तो रखी थी, अब शायद उसने पी या नहीं पी लेकिन रखी हुई थी। अरे कुछ बोलेगा भी हैं हैं कर रहा है, वो उसे एकदम हिला देते हैं बुरी तरीके से पकड़ के। क्या है, क्या क्या हुआ, ज्यादा पी लिया आज, तो पढ़ने आया या पीने आया है? अब एकदम से वो होश से में आता है और वरुण भैया को देखकर वो सिर्फ रोने लग जाता है, भैया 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 भैया। तो कह रहा हाँ मैं ही हूँ, क्या हुआ बता क्या हुआ। और उसने होता ना अपने हाथों में भर रखा है, वो बैठा था, भैया खड़े थे और जैसे गले से लग जाना, ऐसे गले से लग के और सामने दिख रहा उसको शीशा, और बस उसकी तरफ देखकर बस वो भैया भैया कर रहा है। तभी वो उसको बिठाते हैं, चल तू कमरे में चल पहले तो, ठीक है।
और तुम भी सब आओ यहाँ पे, क्या हुआ था मुझे सारी बात बताओ। अब सारी बात बताते हैं तो उन्हें लगता है कि हाँ हो सकता है ये गुस्से में ही होगा और उसके बाद शायद इसने पी ली और ज़्यादा पी ली है इसकी वजह से, और कोई बात नहीं चलो। अब इसके बाल ऊटपटांग कटे हुए देखकर बोलते हैं अबे तो ghost बन गया यार, <laughs> कम से कम अपने बाल कौन काटता गुस्से में। एक काम करो ट्रिमर लेके आओ, इसके सब सारे बाल निकालो, वरना ये ऐसे बाहर कैसे जाएगा, ये कहीं से पूरे काट रखे हैं, कहीं से कुछ नहीं कटे हुए हैं। तो ट्रिमर से खुद अपने हाथ से एक बड़े भाई की तरह उसके सारे बाल एकदम एक लेवल पे करते हैं कि काम करेंगे अब चल के किसी भी नाई की दुकान पर जाकर और इसके बाल भाई हमसे जितना हो सकते हैं ठीक है, बाकी और ओके करवा लेंगे। और जैसा कि उन्हें पता है कि भाई ज़रा नशे में है, अब उन्हें तो अभी तक यही लग रहा है कि नशे में है, खुद उसका मुंह धुलाते हैं, साफ सफाई करते हैं, उसे नींबू पानी पिलाते हैं, थोड़ी बहुत देर वहाँ बैठ के बातें बातें करते हैं कि अब थोड़ा नॉर्मल हो गया हो तो भाई चला तेरे को बाहर घुमा के लाता हूँ, और तू कल से कमरे में पड़ा है, चलो आज मैं आया हूँ तुम सबको बाहर खाना खिला के लेकर आता हूँ। अब ऐसे में प्रदीप और दुलाल ने मिलकर वो सारा साफ करा और ये लोग सब चल देते हैं कि चलो भैया के साथ ही चल रहे हैं और थोड़ा इसका दिमाग भी फ्रेश हो जाएगा। अब ऐसा करते करते इनको लगभग लगभग दस बज चुके हैं। भाई उसके बाल ठीक करना, हाथ मुंह धुलाना, फिर नींबू पानी पिलाना, उसके बाद इंतज़ार करना कि ठीक हो जाएगा। अब उन्हें तो ऐसा लग रहा था कि भाई नशे में है और ठीक हो ही जाएगा, लेकिन उन्हें क्या पता था कि जो ये शांत है वो शांत किसी और वजह से है। और वो ऐसा हो रखा है जैसे रोबोट, रोबोट को कहीं भी पकड़ के आगे पीछे दाएं बाएं कर लो तो वो वैसी जहां जिस तरफ आप उसे ले जा रहे हो उस तरफ चल रहा है, बस अपना कोई कंट्रोल नहीं है उसका बॉडी पे। अब रास्ते में वरुण भैया उसको काफ़ी समझाते हुए जाते हैं, देख आपस में इस तरह की बातें हो जाती हैं, ज़्यादा बुरा नहीं मानते हैं। अब वो कोई जवाब नहीं दे रहा है। अब उन्हें ऐसा लग रहा है कि मेरी रिस्पेक्ट की वजह से कोई जवाब नहीं दे रहा है। अब दस बजे का टाइम है भाई, कहीं भी अंधेरा तो हो ही जाएगा और पीजी वाले एरियाज जो होते हैं वो इस टाइम तक लगभग लगभग सुनसान टाइप के हो जाते हैं और एक आध दो स्टूडेंट ही आपको घूमते हुए दिखाई देंगे जो चाय पीने आए हैं या फिर खाना खाने आए हैं ऐसे। तो ये पांचों लोग भी जा रहे हैं और इनको कोई पुराने जानकार मिल जाते हैं वरुण भैया को, और ये सब लोग बात करने लग जाते हैं उनसे। लेकिन हरकीरत नहीं रुकता, हरकीरत सीधे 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 चलता चला जाता है। और ये लोग लगभग उसी जगह थे जहां पर आज से कुछ दिन पहले एक एक्सीडेंट हुआ था काफ़ी बड़ा। एक कार वाले ने एक बाइक वाले को उड़ा दिया था और वो ऑन द स्पॉट वहीं उसकी डेथ हो गई थी। अब ये तो सबको पता था, लेकिन किसी को भी ये नहीं पता था कि वो एक ऑनलाइन फूड डिलीवरी वाला था, मतलब कि डिलीवरी बॉय था। और ये बात भी इनको अभी पता नहीं चली है, अभी आगे इनको पता चलेगी कि यहाँ ऐसा ऐसा हुआ था, क्योंकि वरुण भैया तो हफ्ते में एक बार ही आते हैं यहाँ पर।
तो हरकीरत चलने लग जाता है उस चौक की तरफ, मतलब उस गोल चक्कर की तरफ जहां पर आज इसकी उस डिलीवरी वाले से लड़ाई भी हुई थी और इसी जगह कुछ दिन पहले एक एक्सीडेंट भी हुआ था। तभी जब वरुण भैया की बात खत्म होती है उन लोगों से, तो वो देखते हैं अरे हरकीरत कहाँ गया? तो दुलाल, अरे वो जा रहा भैया। अरे तुम उसके साथ साथ रहो यार, मैं बात करने लग गया, तुम भी यहाँ बातों में लग गए। अब जा क्या रहा है, इनकी आंखों के सामने देखते देखते ही हरकीरत बैठता है अपने घुटनों पर और मिट्टी में, वो तो भला हो जहां वो घुटने के बल बैठा वहां रोड नहीं था पक्का, वरना क्या होता। वो अपने घुटनों पर बैठता है और जमीन पर अपना मुंह रगड़ने लग जाता है, लेफ्ट और राइट दोनों तरफ से बहुत तेज तेज, नाक नहीं पूरा का पूरा मुंह रगड़ रहा है। धीरे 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 ये लोग भग के उसके पास जाते हैं कि कर क्या रहा है। अब उसे उठाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप लोग भी जानते ही होंगे कि जो पोजेस्ड इंसान होता है उसके शरीर में इतनी ताकत आ जाती है कि वो दो चार लोगों से हिलता भी नहीं है अगर वो चाहे तो। और वो लगा हुआ है बहुत ज्यादा बुरी तरीके से। अरे लग जाएगी तुझे, लग जाएगी बावड़े, लग जाएगी, क्या कर रहा है? अब चारों तरफ अंधेरा है, कोई स्ट्रीट लाइट वगैरह भी खास जल नहीं रही है और इन्हें कुछ नहीं दिख रहा है, सिर्फ ये दिख रहा है कि वो ऐसे ऐसे कर रहा है। तभी वहां से कार गुजरती है और कार की रोशनी पड़ती है इन सब लड़कों पर और ये लोग देखते हैं हरकीरत का पूरी तरीके से दोनों साइड से छिला हुआ चेहरा, बिल्कुल लाल, खाल सारी छिल गई है इसकी। अब जो गाड़ी वाला था वो भी एकदम देख के रुक जाता है, भाई नज़र तो पड़ी जाती है, उसकी नज़र पड़ती है एकदम लाल चेहरा, जैसे किसी ने इसकी खाल उतार ली हो, भाई इसने तो पूरी खाल घिस दी अपनी रोड पर। अब ये सब भी देख के एकदम चौंक जाते हैं। और उसके बाद क्या करता है ये, उसी ज़मीन पर, वो तो भला होके वहां पर कच्चा था जहां ये सभी कर रहा था, बहुत तेज तेज अपना सर मारने लग जाता है। वो गाड़ी वाला उतर के आता है, अरे क्या कर रहे हो उसके साथ तुम? तो बाई चांस वो वरुण भैया को जानता था, बोला यार हम तो इसे रोक रहे हैं, क्या पता, पता नहीं क्या हो गया। और वो एकदम सब कंफ्यूज्ड, सब लोग रोकने लगते हैं उसे और वो बहुत जोर जोर से चिंगाड़ रहा है, दहाड़ रहा है, ना ही गाड़ी वाले से रुके, सब लोग साथ मिलके रोक रहे हैं। जहां वो ये सब ऐसा कर रहा था वहां भाई ईंट रोड ये सब तो पड़े ही थे, ईंट उठा के मारता है और ईंट लगती है दुलाल के और वो लगती है उसके कंधे पर।
और इतनी तेज ईंट मारी कि इतनी पास से, इतनी स्पीड से, इतनी पावर से जो लगी उसे, वो एकदम हिल जाता है बुरी तरीके से। तो पहलवान टाइप लड़का था, वरना कोई और होता तो शायद बेहोश ही हो जाता। जो गाड़ी वाला रोकने की कोशिश कर रहा था कि अरे भाई रुक जा रुक जा रुक जा, क्या कर रहा है, और <laughs> उसकी आवाज़ एकदम बदल चुकी है बुरी तरीके से। मतलब अब तो शायद आधे लोगों को उनमें से समझ में आ गया कि ये नशे में नहीं है, ये पोजेस्ड है। लेकिन ऐसा कुछ हुआ भी नहीं था कि भाई पोजेस्ड है, ऐसे कैसे अचानक से कोई इंसान किसी के ऊपर कुछ आ जाएगा। तो गाड़ी वाले को गिराकर इतने सारे लोग पकड़ रहे हैं, उसका गला दबा देता है गाड़ी। अरे भाई मारे मारेगा मुझे, अरे छुड़ाओ छुड़ाओ छुड़ाओ। सब लोग छुड़ाते हैं। पागल हो गया हरकीरत, क्या कर रहा है तू ये? वरुण भैया बहुत तेज तेज के चिल्ला चिल्ला के उसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं, समझ जा क्या कर रहा है तू ये। अब वो हरकीरत हो तो समझेगा, वो तो हरकीरत थोड़ी है, उसके अंदर तो बसा हुआ है कुछ और। और अब हरकीरत बार बार बोल रहा है कि सर आपका ऑर्डर है, सर आपका ऑर्डर है, सर आपका ऑर्डर है। अरे काय का ऑर्डर है भाई, क्या क्या बोल रहा है तू? तभी सामने से गार्ड भगा भगा आता है। अब ये देख रहा है कि यहां पर जो कुछ भी हो रहा है उसे ऐसा लगा कि लड़कों की लड़ाई हो गई है। और वो आकर देखता है और इसकी हरकतें जो थी हरकीरत की, उसे देख के बोलता है कि भैया आप लोगों को ना, आप ना अपने घर वालों को कॉल कर दो सब। बोला क्यों, क्या हो गया, हम संभाल लेंगे, तो टेंशन मत लो। कह रहा नहीं, यहाँ पे कुछ दिन पहले एक डिलीवरी वाला लड़का था, उसको कोई कार से उड़ा गया था और ऑन द स्पॉट उसकी डेथ हो गई थी इसी जगह। और आपका जो ये दोस्त जिस तरीके से जो कुछ भी रिएक्शंस कर रहा है ना, जो हरकतें कर रहा है, तुम्हें दिख नहीं रहा है कि ये इसके अंदर कुछ आ रखा है। अब ये बात सुनते ही सबके कान एकदम खड़े हो जाते, बोले हाँ यार हमें लग तो ये अब नॉर्मल रहा है, क्योंकि आज तक इसने कभी ऐसा नहीं किया और नशा इतना करता ही नहीं है, लेकिन मान लो अगर किसी ने इतना नशा कर भी रखा है तो कोई इस लेवल तक थोड़ी आ जाएगा। अब वो इतने अपनी टी शर्ट जो पहनी हुई उसे फाड़ कर और अपनी चेस्ट पर बहुत तेज तेज से हाथ मारने लगता है, लो मारो मुझे, लो मारो मुझे, मार दो मुझे। और बहुत तेज, इतनी तेज तेज मार रहा है कि उसकी छाती पर उसके हाथ लगने की आवाज एकदम गूंज रही है अंधेरे में, और सन्नाटा हो रखा है। कार की लाइट जो जल रही है उससे जितना भी उस एरिया में दिखाई दे रहा है सिर्फ उतना ही दिखाई दे रहा है, बाकी एकदम गुप्त अंधेरा। अचानक से सबका हाथ छुड़ाकर, वैसे तो हाथ पकड़ में भी कहाँ ही आ रहा था इसका और कंट्रोल में था ही नहीं किसी के, हाथ छुड़ाकर इतनी तेज भागकर जाता है वहां से ये।
अब जा रहा है उस गोल चक्कर की तरफ भागता भागता। अब जनरली कोई इंसान, नॉर्मल इंसान, अगर उसने दारू पी रखी है तो वो इतना तेज तो भाग ही नहीं सकता है। और वैसे भी अब सबके समझ में आ चुका है कि इसके ऊपर कोई चीज़ हावी हो रखी है और ये भगा भगा जा रहा है उस गोल चक्कर की तरफ। और रात को भाई बसेस भी आ सकती हैं, गाड़ी आ सकती है कोई, और गोल चक्कर पे किसी ने स्लो नहीं करी तो कोई मार देगा इसे। अब शायद जो भी आत्मा उसके अंदर थी, जो भी प्रेत आत्मा थी उसके अंदर, पता नहीं वो उसे वहां क्यों ले जा रही थी। सारे भगे भगे जाते हैं, जितना तेज सबके शरीर में जान है उतना तेज भागकर, और एट लास्ट गोल चक्कर से पहले इसको पकड़ लेते हैं, जो अगला गोल चक्कर है उससे पहले। अब पकड़कर इसको ना चाहते हुए भी वो लोग एक पेड़ से बांध देते हैं। वरुण भैया के दिल पर इतना जोर पड़ता है, जिसको छोटे भाई की तरह मानते हैं, आज उसको पेड़ से बांधना पड़ रहा है। पेड़ से बंधने के बाद भी पीछे हाथ करके बांधा हुआ है इसे, और उसके बावजूद ये पूरा का पूरा पेड़ हिला दे रहा है। इतनी जान से पूरी पर पूरी ताकत लगा रहा है छूटने के लिए। अरे जैसे भी पोजेस लोग रिएक्ट करते हैं वैसे। अब इनके कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि करें क्या। तभी जो वहां गार्ड खड़ा था वो अभी भी वहीं खड़ा है। वो बोलता, भैया मेरे पास गंगा जल है, अगर कुछ हो जाए तो थोड़ा इस पे गंगा जल मार दो, अगर कुछ होता है तो होगा, वैसे मुझे कुछ पता नहीं है। अब गंगा जल लेके आता, वो भगा भगा अपने बैग में रखता होगा, भाई रात को गार्ड की ड्यूटी करना इतना आसान तो होता नहीं है, तो शायद वो अपने साथ हनुमान चालीसा और ये सब चीज़ें रखता था, गंगा जल और भी कुछ चीज़ें थी जो वो अपने बैग में रखता था रात को, ताकि अगर कोई बुरी शक्ति सामने आए तो शायद उसका बचाव हो जाए उससे। गंगा जल लेकर इसके पूरे शरीर पे जितना भी गंगा जल था सारा ही खर्च कर देते और सारा डाल देते इसके शरीर पर। और ये जैसे ही गंगा जल उस पर डाला और ज़्यादा उग्र हो गया, मतलब और ज़्यादा वॉयलेंट हो गया है। फिर इस सबके समझ में आ गया कि भाई ये नहीं रुकने वाला। सब बोलते वरुण भैया इसके घर वालों को कॉल कर दो। इसके घर वालों को वरुण भाई रात को ही कॉल करते हैं, इसके बड़े भाई को कॉल करते हैं। दरअसल भाई वो भी नहीं चाहते थे कि माता पिता को रात को इस तरह की बात पता चले तो क्या बीतेगी उन पर। उसका भाई फ़ोन उठाता हरकीरत का और सारी कहानी बताते हैं, ऐसा ऐसा है और ऐसा हो रहा है और तुम जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी यहाँ आ जाओ और हम यहाँ पर हैं और हम कोशिश करेंगे कि इसे वापस पीजी तक ले जाएं। अब भाई इसे पूरी रात यहाँ बांध कर तो रख नहीं सकते थे, तो किसी तरीके से लोग बहुत जोर लगाकर उस गार्ड की हेल्प लेकर और कैसे कैसे उस कार में भर के ले जाते हैं इसे और ले जाते हैं पीजी पर जो इनका रूम है वहाँ। अब वहाँ ये कभी सर मारे, कभी अपने हाथ अपनी छाती पे मारे, बहुत बुरा, पूरी रात इसने ऐसी काट दी। और आज की रात इन चारों पांचों लोगों के साथ कैसी बीती है, वो गार्ड, वो गाड़ी वाला, सब लोग इनके पीजी पे ही।
जो लोग ऊपर वाले फ्लोर पे रहते हैं, बिल्कुल एकदम जवाब जमावड़ा लग गया है। सब लोग देख रहे हैं कि हो क्या रहा है ये। अब किसी की हिम्मत ना हो कि वहां कुछ कर दे, क्योंकि सारे के सारे हैं तो स्टूडेंट ही। तो ऐसा करते करते लगभग सुबह के पाँच बज जाते हैं। तो आप सोचो जिसके शरीर पर इस तरह की कोई चीज़ हावी हो, इतना समय शरीर तोड़ कर रख देते है उसका, और उसके साथ वाले लोग वो थक चुके हैं। कभी ये भाग रहा है फांसी लगाने के लिए, कभी कुछ कर रहा है, कभी अपना सर मार रहा है, और एक बार तो इसने शीशे में सर मार कर शीशा तोड़ दिया। बहुत एकदम पूरी रात इसने आतंक मचा के रखा। तभी पता नहीं कहाँ से भगवान का रूप लेकर एक बूढ़े से अंकल, मतलब बहुत ज़्यादा बुजुर्ग, सत्तर अस्सी साल के, और वो देखते हैं कि यार भीड़ लगी हुई है इधर और सबको पता है कि यहाँ बच्चे रहते हैं। तो उन्हें लगा यार ऐसा नहीं कोई कुछ गलत हो गया हो, तो वो आकर अंदर झांक के देखते हैं कि क्या हुआ बेटा, कोई समस्या है क्या, कुछ प्रॉब्लम है कोई। अब वो अंकल जी देखते हैं कि भाई ये तो बहुत बुरा हाल हो रखा है इस लड़के का। अब कई बुजुर्गों की आपने आदत देखी होगी कि वो हाथ में माला रखते हैं और माला जपते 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 अपनी जो भी टहलना हो गया, घूमना हो गया, या किसी से बात भी कर रहे हैं तो माला का जाप करते रहते हैं। अब ये अंकल जी क्या करते हैं, अपनी माला अपने झोले से निकालते हैं, ऊपर वाले का नाम लेते हैं कि हे भगवान, इस बच्चे के ऊपर जो कोई भी जो भी चीज़ है उसको शांत कर, और वो माला लेकर इस बच्चे के गले में डाल देते हैं हरकीरत के। और देखते ही देखते हरकीरत एक ही सेकंड के अंदर एकदम ऐसे हो गया कि जैसे जिंदा लाश, वहीं पड़ गया फर्श पर। इसे उठा रहे हैं, हिला रहे हैं, कोई रिएक्शन नहीं। अब सारे के सारे बच्चे देखकर सबके एकदम होश उड़े पड़े हैं, जो जो देख रहे हैं। इस वाले फ्लोर पर जो भी है वो जिंदगी भर नहीं बोलने वाला है जो आज रात को इन सब ने देखा। तभी अंकल जी बोलते हैं, काम करो, इस बच्चे के घर वालों को कॉल करो, क्योंकि ये जो कुछ भी शक्ति है इस ज़्यादा देर तक मेरी माला से तो कम से कम रुकने वाली है नहीं, और ये तो भगवान का शुक्र है कि ये रुक गया इससे, और हॉस्पिटल ले जाओ इसे, कहीं ऐसा ना हो कोई और प्रॉब्लम हो जाए। और ऐसा ही करते हैं लोग, वापस जिस गाड़ी में रात को इसको लेकर आए थे उसी गाड़ी में डालकर पास के एक हॉस्पिटल में ले जाते हैं। इतने ही आ जाता है उसके भाई का कॉल हरकीरत के कि हाँ भाई कहाँ हो, मैं तो तुम्हारे पीजी पे ही हूँ। कह रहे नहीं भैया, हम ऐसे ऐसे इसकी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी और हम इसे इस हॉस्पिटल में ले आए हैं। अब हॉस्पिटल में तो भाई डॉक्टर इलाज करने की कोशिश करेगा कि भाई बीमार शरीर है तो बीमार शरीर का इलाज किया जाए, लेकिन आप बीमार आत्मा का इलाज कैसे करोगे या फिर भटकती आत्मा का इलाज करोगे कैसे। अब वहाँ पर भी हालांकि बहुत ज़्यादा तो ये रिएक्ट नहीं कर रहा था हरकीरत, लेकिन उस माला के गले में पड़े होने के बावजूद भी ये ऐसे कर रहा है कि जैसे कोई इसका गला दबा रहा है और ये छूटना चाह रहा है उससे, और जैसा कि ये जनरली बिहेव नहीं करता था। अरे अगर पी भी रखी थी तो रात की उतरनी चाहिए थी अब तक। और इसके भाई के साथ साथ आते हैं इसके मम्मी पापा सब। अब आते ही जैसे ही इसके मम्मी पापा पास आते हैं तो वो जो अंकल जी हैं जिन्होंने अपनी माला गले में डाली थी वो भी साथ आ गए हैं हॉस्पिटल। भाई कितने अच्छे लोग हैं। वो गाड़ी वाला भी, ये अंकल भी, इनफैक्ट वो गार्ड जो रात को था वो अपना काम छोड़कर इनके साथ जब से लगा हुआ है। तो वो अंकल जी कहते हैं कि आपके बेटे के ऊपर किसी बुरी शक्ति ने कब्जा कर लिया है और आप एक काम करो, आप हो कहाँ से पहले ये बताओ, कि हम तो यहीं राजस्थान से ही ऐसे ऐसे उन्होंने एक जगह का नाम बताया कि आप एक सेकंड भी लेट मत करो, गाड़ी आपके इन बच्चों के पास है ही, इसे तुरंत मेहंदीपुर बालाजी ले जाओ। अगर आप इसे समय से वहाँ ले गए तो ठीक, नहीं तो ये अपने आप को कुछ कर लेगा, क्योंकि जब मैं आया था, जब मैंने जो देखा या फिर जो इन बच्चों ने देखा है, आप सोच भी नहीं सकते हो। और वहीं दूसरी तरफ जो हॉस्पिटल स्टाफ है वो कि आप किस तरह की बातें कर रहे हो, ये है वो है, जिस तरह की बातें हॉस्पिटल में होती हैं वो होने लग गई। आपकी मर्जी, अगर आप अपने बच्चे को ले जाना चाहते हो तो ले भी जा सकते हो, हमें कोई इशू नहीं है। तो ठीक है, और ये लोग सही फैसला लेते हैं। वरुण भैया, इसके मम्मी पापा, इसके बड़े भाई और वो लोग, वो जो अंकल जी हैं वो बहुत ज़्यादा इंसिस्ट कर रहे हैं कि इसे मेहंदीपुर बालाजी तुरंत ले जाओ, आप राजस्थान से हो, आपको पता ही होगा वहाँ की शक्ति के बारे में। तो ये लोग ले जाते हैं। वरुण भैया, वो अंकल जी जो सुबह मॉर्निंग वॉक पर निकले थे वो इनके साथ हो लेते हैं। इसके मम्मी पापा, हरकीरत, जितने भी लोग गाड़ी में आ सकते थे, ये सारे के सारे पहुंच जाते हैं मेहंदीपुर बालाजी। और वहां जाते के साथ ही वो अंकल जी अपनी माला उसके गले से निकाल लेते हैं कि अब इसे पूरी तरीके से अपने रूप में आ जाने दो, और अब फंस गया ये, अब ये तो यहीं रह जाएगा और आपका बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहो, आपको भी पता ही होगा यहाँ के बारे में। तो राजस्थानी और बालाजी सरकार के बारे में ना जानता हो ऐसा तो इम्पॉसिबल है। वहाँ जाने के बाद एक जो सामने पंडित जी थे उनको दिखाया जाता है कि ऐसे ऐसे हमारे बच्चे के साथ ये हो रहा है और देखो ये कैसे कर रहा है, और ये अभी भी वैसे ही कर रहा है, छिला हुआ चेहरा, बुरे तरीके से इसकी मम्मी पापा रो रहे हैं देख देख कर, छिले हुए चेहरे को भी फर्श पे रगड़ने को तैयार हो रहा है, तो सोचो कितना दर्द हो इंसान को। वहां बहुत सारे कुंड जलते रहते हैं, हवन कुंड जलते रहते हैं, उनके आसपास आसपास बहुत तेज तेज घूम रहा है सब जगह, कभी अपनी छाती पर हाथ मार रहा है, कभी कुछ कर रहा है। तो वो पंडित जी बोलते हैं कि ऐसा है, इसको करने दो, थोड़ी बहुत देर तो भाई ये जो भी चीज़ इसके अंदर है ये थोड़ी बहुत देर तो लड़ेगी, लेकिन बालाजी के आगे कहाँ ही लड़ पाएगी। बहुत देर, लगभग दो घंटे तक उसके मम्मी पापा ने हरकीरत के, वरुण भैया ने, हालांकि उन्होंने तो पूरी रात ही देखा था और दो घंटे तक वो ऐसा ही करता रहा और दो घंटे के बाद जाकर वो कहीं नॉर्मल सांस लेने लगा और आराम से एक ही जगह बैठ गया और बैठे बैठे फिर गिर गया कि जैसे बेहोश हो गया हो। उसके मम्मी पापा और वो जो अंकल जी हैं वो पास जाते हैं, उसके चेहरे पर पानी डालते हैं। उन पंडित जी की परमिशन लेकर उन्होंने बोला अब ठीक है, अब कोई दिक्कत नहीं है, अब इसे ले जाओ, कोई इशू नहीं है। और वो फिर बालाजी के दर्शन करके और पंडित जी का आशीर्वाद लेके वहाँ से चल देते हैं। और वो पंडित जी बताते हैं उन बाबा जी को कि आपने जो माला इसके गले में डाली थी, अब उस माला का दोबारा इस्तेमाल मत करना, वो दूषित हो गई है और आपको दूसरी माला ले लेनी चाहिए अब, और जहाँ से भी आपने अपनी ये माला ली थी वो दोबारा ले लेना। तो बोला हाँ ठीक है, मेरा कोई दिक्कत नहीं, मैं ले लूँगा। और तब वरुण भैया और इसके घर वाले हरकीरत के सब धन्यवाद करते हैं, उनका हाथ जोड़ते हैं कि अंकल जी आप तो हमारे लिए भगवान के समान थे कि आप आ गए। बोला नहीं बेटा मैंने कुछ नहीं करा, मैंने तो सिर्फ भगवान से रिक्वेस्ट ही तो करी कि, और मैंने अपनी माला इसके गले में डाल दी बस, और मैंने क्या किया, बाकी तो इन लड़कों से पूछो, इन लड़कों के साथ क्या बीती होगी जब तक मैं आया हूं और ये बता रहे हैं कि पूरी रात ऐसा चलता रहा है। अब पूरी रात की कहानी जब तसल्ली से सारी बताई जाती है और उसका चेहरा छिला हुआ देखकर उसकी मम्मी, उसके पापा, उसके भाई सब मतलब रोए जा रहे हैं देख देख कर कि हो क्या गया, हमारा इतना सुंदर बेटा, इतना स्मार्ट लड़का, पता नहीं क्या हो गया इसे। तो वो गार्ड बताता है फिर दोबारा से कि ऐसा ऐसा है, यहाँ पर एक एक्सीडेंट हो गया था एक Delivery Boy का, और उस दिन के बाद से यहाँ पर कई बार हमने भी एक लड़के को देखा है, एक Delivery Boy को, और वो पैदल डिलीवरी वाला बैग लेकर इस एरिया में घूमता हुआ देखा हमने कई बार, और यहाँ देखा और दस मीटर बाद देख रहे हैं तो गायब। तो शायद ये उसी की आत्मा होगी जो इसने शायद इसको परेशान किया। तो पूरी कहानी समझने के बाद फिर लगता है कि हाँ शायद इसने जो कुछ भी गलत एक Delivery Boy के साथ किया या फिर कुछ भी था, या फिर भाई होनी ही थी जो इसके ऊपर वो आत्मा हावी हो जानी थी। अब साथ के लड़कों का तो ये सोचना है कि इसके व्यवहार की वजह से वो चीज़ उसके पीछे आई। अब ऐसा तो शायद होगा या नहीं होगा, आपको क्या लगता है बताइएगा। तो आज की कहानी हमारी यहीं तक थी, जो कि हमें भेजी वरुण भाई ने जयपुर से, और जो इन्होंने रिकॉर्डिंग्स मुझे भेजी, इनकी आवाज़ बताते बताते जब ये बता रहे थे ना कि उसका चेहरा छिल गया था, तो बताते हुए एक दर्द महसूस हो रहा था मुझे भी इनकी आवाज़ में। तो चलिए फिर मिलते हैं एक ऐसी ही सच्ची और डरावनी कहानी के साथ। आप सुन रहे थे सूरज यादव को। फिर मिलते हैं। जय बजरंगबली, जय श्री राम।